हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं VS astrology. मैं dr gaurav आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं VS astrology में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे दशमांश कुंडली के बारे में। इस वीडियो में हम जानेंगे कि दशमांश कुंडली या फिर d10 chart कहते किसे हैं, इसे देखा कैसे जाता है। कई लोग दशमांश कुंडली को देखने को लेकर, दशमांश कुंडली या d10 chart के एनालिसिस को लेकर के बड़े कंफ्यूजन में रहते हैं। क्यों रहते हैं? उसकी वजह यह है कि भैया लग्न कुंडली भी वैसे ही दिखती है जैसे कि एक दशमांश कुंडली दिखती है। दोनों सेम टू सेम है, उतने ही भाव लग्न कुंडली में, उतने ही भाव दशमांश कुंडली में। तो लग्न कुंडली की ही भांति दशमांश कुंडली का भी एनालिसिस कर लेते हैं। पहले तो मैं आपको यह बता दूं कि ऐसा करना पूरी तरह से गलत है। फिर आपको यह बताना चाहूंगा कि दशमांश कुंडली है क्या, पहले तो यह समझते हैं। दोस्तों, दशमांश कुंडली जो है वो आपके कैरियर का, आपके नौकरी का, आपके व्यवसाय का, आपके आजीविका हेतु कर्म का एक सूक्ष्म अध्ययन है। बहुत ही, यदि आपको गहराई में जाकर के अपने कैरियर को देखना है तो आपको दशमांश कुंडली की जरूरत लगती है। लेकिन क्या ऐसे लग्न कुंडली से नहीं देखा जा सकता? बिल्कुल देखा जा सकता है। लग्न कुंडली तो जीवन का आईना है। लग्न कुंडली में तो हर चीजें हैं, वहां पर तो आप सब चीजों को, आपके जीवन की जितनी चीजें हैं सारी चीजें आप लग्न कुंडली में देख सकते हैं। लेकिन और गहराई से किसी एक चीज को, पर्टिकुलर चीज को देखना होता है तो उसके लिए आपको डिविजनल चार्ट की जरूरत लगती है, आपको सूक्ष्म कुंडलियों की जरूरत लगती है। तो ऐसी ही एक सूक्ष्म कुंडली है दशमांश, जो आपको यदि कैरियर को, अपने कैरियर को, अपने नौकरी को, अपने व्यवसाय को और सूक्ष्म और डीपली जाकर के देखना है तो दशमांश d10 chart की आपको जरूरत लगती है। तो आप ये जान गए कि दशमांश कुंडली जो है वो आपके कैरियर के लिए है, आपके नौकरी के लिए है, आपके व्यवसाय के लिए, आपके आजीविका हेतु कर्म के लिए है। अब हम बात करेंगे कि इसे देखा कैसे जाता है। क्या लग्न कुंडली की भांति दशमांश कुंडली को भी देख लें? लग्न कुंडली का दूसरा भाव यदि कुटुंब का भाव है, लग्न कुंडली का यदि दूसरा भाव धन का भाव है, तो दशमांश कुंडली का भी दूसरा भाव कुटुंब का भाव है। यहां पर भी हम दूसरे परिवार के भाव को दूसरे भाव से ही देखें दशमांश में। एग्जैक्टली ऐसा नहीं है दोस्तों। दशमांश कुंडली जो है, यहां पर आपको लग्न को देखना है। दशमांश कुंडली के आपको लग्न को देखना है। लग्न यानी पहला भाव। दशमांश कुंडली का जो भी पहला भाव है उसे देखिए, वहां पर कैसे ग्रह बैठे हैं, कुंडली के लिए कितने अच्छे ग्रह बैठे हैं, कितने योगकारक ग्रह बैठे हैं, कितने मारक ग्रह बैठे हैं, क्या नीच राशि का कोई बैठा है वहां पर। अब ये देखिए कैसे युति संबंध कैसी हो रही है, ये देखिए। उसके बाद में उस जो पहला भाव है उस भाव का स्वामी जो है वो कहां पर जाकर के बैठा है, फर्स्ट हाउस का लॉर्ड, एसेंडेंट लॉर्ड कहां पर जाकर के बैठा है, कहीं अच्छा बैठा है या फिर कहीं खराब बैठा हुआ है।
तो इसे देख लीजिए। उसके बाद में पहले भाव पर जो लग्न की हम जहां बात कर रहे हैं, यहां पर किन किन ग्रहों की दृष्टि है और वो जो ग्रह है वो कुंडली के लिए कैसे ग्रह हैं, अच्छे ग्रह हैं या फिर खराब ग्रह हैं, आप इन्हें देख लीजिए। तो ये हो गया आपके लग्न का अध्ययन, लग्न का अध्ययन, लग्नेश का अध्ययन। अब इसके बाद दशमांश कुंडली में हम चलेंगे टेंथ हाउस पर, दशमांश कुंडली के दसवें भाव का अध्ययन करेंगे। तो अब दसवें भाव में कौन-कौन से ग्रह बैठे हुए हैं, क्या वहां पर कुंडली के लिए अति योगकारक ग्रह बैठे हुए हैं या फिर मारक ग्रह बैठे हुए हैं, क्या वहां पर नीच के ग्रह बैठे हुए हैं, क्या वहां पर ऐसे कोई ग्रह युति संबंध में बैठे हुए हैं जो कि बहुत अच्छे किसी योग को दर्शा रहे हैं, या फिर वहां पर ऐसे कोई ग्रह बैठे हुए हैं जो कि वहां पर प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं। ये देखिए। फिर ये देखिए कि दशम भाव पर, दशमांश कुंडली के टेंथ हाउस पर किन किन ग्रहों की दृष्टि है। अब जिन ग्रहों की दृष्टि है क्या वो अच्छे ग्रह हैं या फिर वो खराब ग्रह हैं, उनके बल कैसा है। यदि आपको बल यहां पर देखना है तो अगेन आपको डिग्री ही देखना पड़ेगी। डिग्री हर ग्रह की लग्न में भी वही रहेगी, दशमांश में भी वही रहेगी। तो यहां पर आपने हर ग्रहों की दृष्टि भी देख ली दशम भाव पर। अब दशम भाव का स्वामी जो है, टेंथ हाउस का जो लॉर्ड है दशमांश कुंडली में, उसे देखिए कि वो कहां पर जाकर के प्लेस्ड हो गया, वो कहां पर जाकर के बैठ गया। अब इन दोनों चीजों का लग्न लग्नेश और दश दशमेश और साथ ही साथ दशम भाव, इनका आपने अध्ययन किया, ये एक चीज हो गई। अब दूसरी चीज पर चलते हैं दोस्तों। आपके नौकरी का जो कारक ग्रह है ना, वो है शनि। शनि को नौकरी करने का, बिजनेस की बात नहीं कर रहा यहां पर मैं नौकरी की बात कर रहा हूं। नौकरी करने के लिए कारक ग्रह जो माना जाता है वो माना जाता है शनि। तो अब यहां पर यदि आप नौकरी करते हैं तो शनि की स्थिति भी देखिए कुंडली में। अब वो हो सकता है कि लग्न लग्नेश पर ना हो, वो हो सकता है कि दशम दशम भाव पर या फिर दशमेश के कहीं भी आसपास ना हो, वो कहीं पर भी कुंडली में हो सकता है। तो अब उस शनि की स्थिति देखिए कि शनि की स्थिति कुंडली में कैसी है। क्या नीच राशि के बैठे हुए हैं, क्या छठे आठवें या बारहवें या तीसरे भाव में जाकर के बैठे हुए हैं, क्या नीच राशि के बैठे हैं तो क्या नीच भंग हो गया। इस तरह से टोटल एनालिसिस कीजिए। देखिए यहां पर शनि का एनालिसिस वैसे ही करेंगे जैसे कि आप लग्न कुंडली में करते हैं कि शनि कैसे बैठे हुए हैं, कहां पर बैठे हुए हैं। लग्न कुंडली जैसा ही यहां पर एनालिसिस, सारे ग्रहों का एनालिसिस लग्न कुंडली जैसा ही होगा, लेकिन केवल भावों का एनालिसिस अलग हो जाएगा। यहां पर सारे भावों को हम नहीं देखेंगे, यहां पर सिर्फ लग्न और दशम भाव को देखेंगे। अब शनि की बात हो गई, अब शनि के बाद हम चलेंगे बुध पर। बुध पर क्यों? बुध पर इसलिए क्योंकि बुध जो है वो बिजनेस को रिप्रेजेंट करते हैं, बुध बिजनेस के कारक ग्रह हैं। तो यहां पर अब बुध की स्थिति देखिए कि कुंडली में बुध की स्थिति कहां है, कहीं तीसरे छठे आठवें या बारहवें भाव में तो नहीं है, क्या कहीं नीच राशि तो नहीं है। नीच राशि है तो उसका नीच भंग भी देख लीजिए, हो सकता है नीच भंग हो गया तो वो बहुत अच्छा यहां पर कर जाएगा।
इस तरह बुध की स्थिति देख ली। एक और स्थिति देखिए सूर्य की। सूर्य भी बिजनेस को रिप्रेजेंट करते हैं, तो यहां पर सूर्य की स्थिति भी आप देखिए कि सूर्य भी इस तरह से कहीं अच्छे बैठे हैं या फिर खराब बैठे हैं। अब आपके केस में यह हो सकता है कि लग्नेश ही सूर्य हो जाए, लग्नेश ही शनि हो जाए, लग्नेश ही बुध हो जाए, या फिर दशमेश सूर्य शनि या फिर बुध हो जाए। यदि ये नहीं है तो फिर अलग से आपको इनकी स्थिति देखना जरूरी है, इनकी स्थिति देखना पड़ेगी। एक चीज मैं आपको बता देता हूं, यदि आपके दशमांश कुंडली के लग्न में या फिर दशम भाव में शनि की स्थिति कहीं बलवान है और कहीं बहुत अच्छी है तो आपको नौकरी ही करना चाहिए। क्यों? क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया ना कि शनि जो है वो नौकरी को रिप्रेजेंट करते हैं। तो दशमांश कुंडली में यदि शनि की स्थिति लग्न पर या फिर कहीं दशम भाव पर बहुत अच्छी है तो आपको नौकरी ही करना चाहिए, वहां पर आपकी अच्छी प्रोग्रेस होती है। लेकिन इसके अलावा यदि बुध की स्थिति कहीं बहुत अच्छी है या फिर सूर्य की स्थिति कहीं बहुत अच्छी है तो आप बिजनेस भी कर सकते हैं, बिजनेस में भी आपकी प्रोग्रेस होती है। हालांकि एक चीज मैं क्लियर कर दूं, दशमांश कुंडली सब कुछ नहीं है। आपको सबसे पहले तो लग्न कुंडली ही देखना है, लग्न कुंडली के बाद आपको दशमांश में आना है। तो लग्न कुंडली पहला देखिए, लग्न कुंडली का दशम भाव देखिए, दशम भाव के साथ साथ आपको धन भाव भी देखना है, सप्तम भाव भी देखना है। सप्तम भाव क्यों देखना है, उसकी वजह यह है कि एक भावात भाव नियम होता है जिसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। दशम टू दशम, दसवें का दसवां सप्तम भाव होता है, इसलिए आपको लग्न कुंडली में सप्तम भाव भी अपने बिजनेस या नौकरी के लिए देखना पड़ता है। लेकिन उसके एनालिसिस के बाद आपको आना है दशमांश कुंडली में। पहले से ही दशमांश कुंडली को खोल करके ना बैठ जाएं। लोग कई बार डिविजनल चार्ट को इतनी महत्व, इतना ज्यादा महत्व दे देते हैं कि लग्न कुंडली देखते ही नहीं, सीधे दशमांश कुंडली पर आ जाते हैं या फिर सीधे किसी भी सूक्ष्म कुंडली पर आ जाते हैं। सूक्ष्म कुंडलियां महत्वपूर्ण है, लेकिन सबसे पहले महत्वपूर्ण है लग्न कुंडली। उसके बाद में सूक्ष्म कुंडली का अध्ययन कीजिए, उनके बलों का अध्ययन कीजिए और जैसा मैंने आपको यहां पर बताया सेम वैसा आप अध्ययन कीजिए। अब यदि ऐसा कुछ निकल के आता है, कहीं आपकी अच्छी स्थिति है, देखिए दशमांश आपका अच्छा है या नहीं अच्छा है, यहाँ, यहाँ पर आप भाप जाएंगे। जो लग्न लग्नेश या लग्न पर पड़ने वाले जो ग्रह की दृष्टि है वो कहीं अच्छी होगी, हो सकता है दशमेश पर दशम भाव पर जो दृष्टियां पड़ रही हैं वो कहीं अच्छी होगी। तो यदि ये अच्छी दृष्टि है तो आपका दशमांश हो गया मजबूत। अब मजबूत दशमांश हो गया तो कहने का मतलब ये कि आपका कैरियर बहुत अच्छा चलेगा। और कहीं कहीं आ, कोई दशमांश जो है वो कमजोर हो गया, d10 chart जो है कमजोर हो गया, कहीं लग्न मजबूत नहीं हुआ, कहीं दशम भाव मजबूत नहीं हुआ। लग्नेश पर पड़ने वाले ग्रहों की दृष्टियां भी देख लीजिएगा। लग्नेश पर पड़ने वाले ग्रहों की दृष्टियां या फिर वो जिन ग्रहों के साथ बैठे हुए हैं वो कहीं मजबूत ना हुए, वो कहीं खराब हो गए, या फिर दशमेश दशम भाव का जो स्वामी है उसके साथ बैठने वाले ग्रहों की कहीं दृष्टियां या फिर युति संबंध है वो कहीं खराब हो गए, तो यहां पर आप कैलकुलेट कीजिए और उसके अनुसार आपको हो सकता है कि आपके कैरियर में प्रॉब्लम जाए।
लेकिन अब एक बार फिर मैं आपको बताता हूं कि आपको जो उपाय करना है, यदि आपका दशमांश खराब है कहीं, तो आपको दशमांश कुंडली के आधार पर उपाय नहीं करना है, आपको उपाय लग्न कुंडली के आधार पर करना है। कहीं लग्न कुंडली में लग, कोई कोई ग्रह जो है वो बहुत अच्छा बैठा हुआ है और दशमांश में कहीं जाकर के वो खराब बैठ गया, तो आप उस खराब जो दशमांश में खराब ग्रह बैठा है उसका उपाय न कर डालें। उपाय का मतलब शांति होती है, शांति की बात मैं यहाँ पर मैं कर रहा हूँ। तो यदि लग्न कुंडली में कोई ग्रह बहुत अच्छा बैठा है, दशमांश में यदि आपका कोई ग्रह खराब बैठ गया तो उस खराब ग्रह की शांति ना करवा दें, क्योंकि लग्न कुंडली में बहुत अच्छा है, वो आपको हंड्रेड परसेंट अच्छे फल देगा। दशमांश कुंडली में खराब बैठने से वो कभी खराब फल नहीं देगा। ठीक है दोस्तों, यहां पर मैंने आपको बताया कि दशमांश कुंडली को आप देखें कैसे एग्जैक्टली। हालांकि और डीप में मैं बताना आपको चाहता हूं, लेकिन आ, मैं आपको बताऊंगा और बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा, बहुत ज़्यादा डीप में। ये जो एस्ट्रोलॉजी है ना, ये एक सागर की भांति है, ये बहुत एक महासागर की भांति है। यहाँ पर मैं आपको जितना समझाऊं, देखिए ये पाँच पाँच दस दस मिनट के जो वीडियो हम लोग बनाते हैं ना, बहुत सारे वीडियोस आप देख लेंगे, लेकिन फिर भी इनकी एक लिमिट होती है, इनकी एक सीमा होती है। यहाँ पर आप सब कुछ नहीं सीख सकते, इनकी एक लिमिट। मैं यहाँ पर कितना बोल लूँगा, आपको कितना बता दूंगा, अपने सारे एक्सपीरियंस आपको शेयर यहाँ पर नहीं कर पाऊंगा इन पाँच दस मिनट के वीडियोज़ में। तो आपको यदि आप चाहते हैं कि आप अच्छे से कुंडली देखें तो अपने अड़ोसी पड़ोसी, अपने भाई बहन या फिर खुद की कुंडलियां उठाइए और उसको अपनी जो घटनाएं होती है ना उनके आधार पर उसको चेक कीजिए, तब जाकर के आपको और अच्छे से और सटीकता से चीज़ें समझ में आएगी। ज्योतिष शास्त्र जो है वो बहुत आसान नहीं है, बहुत जटिल है। हालांकि आपको आसानी से समझाने की कोशिश ज़रूर से की जाती है, लेकिन फिर भी मैं मेरा मानना यह है कि ये पाँच दस पंद्रह मिनट के वीडियोज़ में आप पूरी तरह से नहीं समझ पाते। ये एक सामान्य वीडियोज़ होते हैं, कोई भी वीडियो डाले, मैं डालूँ, कहीं कोई और भी डाले। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पर हमने दशमांश के दशमांश कुंडली के बारे में थोड़ी सी बात करने की कोशिश की है। मुझे विश्वास है कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको ये वीडियो समझ में आया, यदि आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक करें, इसे शेयर भी करें ताकि दूसरे भी इस वीडियो का फ़ायदा उठा सके। दोस्तों, आपने ये वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Bye bye.